तो घंटे पचास मिनट का ये आम बजट रहा जो केंद्रिये मंतरी वित्व मंतरी निर्मला सितारमन ने पेश किया लेकिन इसमें मिला जुला करके समिक्षा की जाए तो इस बजट से मिला क्या है देश को देशवासियों से इनका टैक्स जो सबसे ज़ादा जिसमें लोगों उनको कुछ राहत दे गई है और सिर्फ वो राहत इस बात को लेकर के है कि अब वो लोग इंकम टैक्स में उनके ओपर आईट्यार भरना रिटर भरना जरूरी नहीं होगा लेकिन सस्ते घरों पर लोन की कुछ छूट जो पहले से दे जाती रही है वो जाली रहेगे टैक्स है याने के फिसकल डिफिस्ट वित्या घाटा जिसे कहते हैं इसमें साथे नौ परतिशत के आसपार फिसकल डिफिसिट है साथे आच्छे फिस्दी के आसपास 6.8 फिस्दी तक लाना लक्ष रखा गया है 2022 में जैसा कि 75 साल से अधिक उमर के लोगों को टैक्स में एक डिरेक्ट टैक्स वालों को कहीं न कहीं इसमें दे गई है लेकिन कारवारियों के लिए डिजिटल लेंदेन की सिमा कुछ बढ़ा दी गई विस्तार से आपको बताएंगे च्छटा साब ब्रेक लेते हैं